हेलो एवरीवन, इस लेक्चर में हम लोग अफ्रीका के Political Mapping को पढ़ने वाले हैं। हम लोगों ने अपने प्रीवियस लेक्चर में इस साउथ अमेरिका के पॉलिटिकल और फिजिकल मैपिंग को हम लोगों ने कंप्लीट किया था और इसके साथ ही साथ इसके बहुत सारे एमसीक्यू को भी हम लोगों ने सॉल्व किया। अब हम लोग इस साउथ अमेरिका से इस अफ्रीका कंटिनेंट पे आ गए हैं और हम लोग इस अफ्रीका कंटिनेंट को इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। ये जो मैंने रेड मार्क से किया है ये हमारा अफ्रीका कंटिनेंट, ठीक है। आप इस फिगर में देखिए, ये अफ्रीका कंटिनेंट है, ये कुछ इस तरह दिख रहा है और अगर आप इसके ईस्टवर्ड डायरेक्शन में जाइएगा तो आपको इंडियन ओशियन देखने को मिलेगा। ये हमारा प्यारा भारत है। इस प्यारा भारत के आप साउथ में आइए तो इंडियन ओशियन, ठीक है। आप अगर इस अफ्रीका के वेस्ट में आइएगा तो आपको अटलांटिक ओशियन और साथ ही साथ आप इस रीजन को देखिए, इस अफ्रीका के नॉर्थ डायरेक्शन में आप चले आइए, ये जो ग्रीन रीजन में दिखा रहा हूँ ये है मेडिटेरेनियन सी। और साथ ही साथ इसको देखिए आप लोग, ये क्या है, ये है अंटार्कटिका और इस अंटार्कटिका के पास आपको साउथर्न ओशियन देखने को मिलेगा। मीन्स आप इतना समझ गए अभी तक, क्या समझे हैं कि अफ्रीका अगर ये है हमारा तो इस डायरेक्शन में ईस्ट जो मैं बोल रहा हूँ इंडियन ओशियन, इधर आपका वेस्ट डायरेक्शन में अटलांटिक ओशियन, नॉर्थ में आपका मेडिटेरेनियन सी एंड साउथवर्ड आप चल जाइएगा तो आपको साउथर्न ओशियन देखने को मिलेगा। अब आप लोग कुछ चीज़ों को, इंपॉर्टेंट चीज़ों को देख लीजिए। हम लोग किस तरह से पढ़ने वाले हैं इस चीज़ को सबसे पहले समझिए। हम लोग सबसे पहले इस अफ्रीका को पूरे वर्ल्ड से अलग कर देंगे। किस तरह से करेंगे, कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे कि पहला पॉइंट आप इस रीजन को देखिए, जो आपका इधर यूरोप दिखेगा और इधर आपका अफ्रीका दिख रहा है। सेकेंड पॉइंट आप लोग इस रीजन को देखिए, इन दोनों रीजन से हम लोग इसको इधर यूरोप और इस साइड एशिया से हम लोग अलग करेंगे, ठीक है। हम लोग देखते हैं किस तरह से अलग करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग कुछ चीज़ों को देख लीजिए। ये अफ्रीका कंटिनेंट विश्व का second largest and second most populous continent है। Second largest means area wise आप कह, कह सकते हैं कि अफ्रीका जो है ये सेकेंड नंबर पे आ रहा है and population means population wise भी आप कह सकते हैं कि सेकेंड नंबर पे आ रहा है। तो आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आया होगा कि ये फर्स्ट पोजीशन पे कौन है। तो फर्स्ट पोजीशन पे by area and by population दोनों के अनुसार आपका एशिया आता है। एशिया में आपका इंडिया भी आता है, चाइना आता है, ये सभी आता है, हम लोग देखने वाले हैं। लेकिन इतना आप समझ गए कि अगर आप, मैं यहाँ बता रहा हूँ आपको, एक तो एरिया वाइज और एक आप पॉपुलेशन वाइज देखिए तो फर्स्ट पोजीशन पे आपका एशिया आएगा और पॉपुलेशन में भी फर्स्ट पोजीशन पे एशिया एंड अफ्रीका and Africa. यहाँ तक कॉमन है, इसके बाद फिर चेंजेस कुछ कुछ आ रहे आएंगे। इस सभी चीज़ों को हम लोगों ने अपने प्रीवियस लेक्चर में भी देखा था, जिस लेक्चर में मैंने आपको इसका इंट्रोडक्शन बताया था उसमें भी आपने देखा है इसको, ठीक है। और हमने फिर आगे चर्चा करेंगे, लेकिन आप इतना समझ लीजिए कि Africa second largest and second most populous continent है आफ्टर एशिया। अब आप देखिए, ये जो मैं बता रहा हूँ अफ्रीका, ये किससे किससे सराउंडेड है। पहला मैंने आपको बताया मेडिटेरेनियन सी, सेकंड मैंने बताया आपको अभी इंडियन ओशियन, थर्ड बताया मैंने अटलांटिक ओशियन। यहाँ पे रेड सी लिखा हुआ है और इस्तमस ऑफ स्वेज लिखा हुआ है। इन सभी को अभी हम लोग कुछ देरों में देखने वाले हैं। तो ये आपका ब्लैंक मैप हो गया। आप यहाँ पे इंडियन ओशियन कर दीजिए, यहाँ पे अटलांटिक ओशियन कर दीजिए, यहाँ पे आप मेडिटेरेनियन सी कर, कर दीजिए, ठीक है। इतना आप लोग समझ गए होंगे। और नीचे आप और चले जाइए तो आपको पता है कि साउथर्न ओशियन है। और कुछ चीज़ें देख लीजिए कि ये अगर आप अफ्रीका की बात करें तो अफ्रीका का लार्जेस्ट कंट्री अल्जीरिया है बाय एरिया। अगर बाय पॉपुलेशन देखें तो आपका नाइजीरिया है। और सबसे स्मॉलेस्ट कंट्री ये सेशल्स आइलैंड है, ठीक है, सियाचिल्स जिसको हम लोग कह रहे हैं, ये एक आर्कीपेलागो है। आर्कीपेलागो क्या होता है, मीन्स आपने आइलैंड सुना होगा, ठीक है, तो ग्रुप ऑफ आइलैंड्स को हम लोग आर्कीपेलागो कहते हैं। और यदि आप इस कोस्टल रीजन सियाचिल्स को छोड़ दे तो आपको सबसे स्मॉल कंटिनेंट या स्मॉल नेशन की बात करें तो आपको गाम्बिया देखने को मिलेगा। इन सभी के हम लोग अभी लोकेशंस को भी देखेंगे कुछ देर में, इनके कैपिटल्स, कंट्रीज सबको हम लोग देखने वाले हैं, तो आप लोग कुछ देर वेट कर सकते हैं अभी। इसके साथ ही साथ आप इस साउथ मीन्स इस अफ्रीका के सारे पॉइंट्स को देख सकते हैं। मेनली आप इस पॉइंट को ध्यान दीजिए, आपका साउथ ईस्ट पॉइंट इसका केप अगुलाज है, इसको भी हम लोग कुछ देर में देखने वाले हैं। और आप वेस्ट मोस्ट पोर्शन देखिएगा तो आपको केप वर्डे देखने को मिलेगा। ये हुआ अफ्रीका, आप समझ रहे हैं, इस रीजन को आप पहचान पा रहे हैं कि अफ्रीका है। और अफ्रीका के आप इधर देखिए, आपको अटलांटिक ओशियन यहाँ दिख रहा है, इधर आपको इंडियन ओशियन दिख रहा है, ठीक है, और ऊपर आपको मेडिटेरेनियन सी दिख रहा है। इतना हम लोगों ने पढ़ लिया। अब हम लोग इस रीजन को पढ़ने वाले हैं। किसको पढ़ेंगे? इस रीजन को, ठीक है। तो मैं आप लोगों के लिए इस रीजन को जूम कर रहा हूं, ठीक है, जूम कर दूं तो चलिए आपको मैं इस रीजन को जूम कर दिया। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, एक दिखेगा स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर। क्या नाम बताया? Strait of Gibraltar. मैंने आपको पहले भी बताया है कि व्हाट इज स्ट्रेट, मैं अब भी बता रहा हूं, फिर से बता रहा हूं स्ट्रेट क्या होता है। देखिए स्ट्रेट दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट करती है और दो लैंड मास को सेपरेट करती है।
और इस्थमस इसका ऑपोजिट है, दो लैंड मास को कनेक्ट कर रही है और दो वाटर बॉडीज को सेपरेट कर रही है। इस्थमस को हमने पढ़ा था पनामा इस्थमस को, हमने इस चीज़ को पढ़ लिया है और आप नॉर्थ अमेरिका के लेक्चर्स में हम लोग इसको और डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं। और स्ट्रेट की बात करते हैं, ठीक है, मीन्स जब भी आपको स्ट्रेट पढ़िए तो आपके दिमाग में दो क्वेश्चन, टू क्वेश्चन जरूर आना चाहिए। पहला कि अगर ये स्ट्रेट है, अगर ये स्ट्रेट है तो किस किस लैंड मास को सेपरेट कर रही है और किस किस वाटर बॉडीज को कनेक्ट कर रही है। आप समझ गए? तो हम लोग इस क्वेश्चन का आंसर स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर में खोजने की कोशिश करेंगे। समझ रहे हैं ना? स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर किसको किसको अलग कर रही है और किसको किसको जोड़ रही है। सबसे पहले हम लोग कनेक्ट की बात कर रहे हैं, किस किस वाटर बॉडी को ये कनेक्ट कर रही है। तो आपको यहाँ पे मैंने बताया अभी अटलांटिक ओशियन देखने को मिलेगा और ये आपका रीजन मेडिटेरेनियन सी का रीजन है। मीन्स क्या आप कह सकते हैं कि स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर इस Atlantic Ocean and Mediterranean Sea को कनेक्ट कर रही है? Atlantic Ocean plus Mediterranean Sea, यहाँ पे ये इसको कनेक्ट कर रही है। समझ गए? अब हम लोग देखने वाले हैं कि किस किस लैंड मास को, किस किस लैंड मास को ये सेपरेट कर रही है, मीन्स अलग कर रही है। समझ गए? तो सबसे पहले आप देखिए, अगर आप कंटिनेंट वाइज जाइए तो ये पूरा कंटिनेंट आपको नीचे का साउथ का कंटिनेंट क्या है, ये अफ्रीका है, अफ्रीका। एंड सेकेंड जो ऊपर आपको दिख रहा है नॉर्थ डायरेक्शन में आप चल जाइए तो आपको यूरोप देखने को मिलेगा, E U R O P E, Europe. Means ये स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, ये स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर इन दोनों को, इन दोनों को अलग कर रही है। किसको किसको? Africa and Europe. आप अगर डायरेक्शन वाइज देखें तो आप इस, इस तरह लिख सकते हैं, अफ्रीका आपका नीचे है, फिर आपका स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर है और फिर आपका ऊपर में यूरोप है। ये आपका एक क्वेश्चन सेट है। सेकेंड है ये क्वेश्चन अटलांटिक ओशियन और किसको कनेक्ट कर रही है। अब मैं इस रीजन को आपके लिए और जूम कर रहा हूं, ठीक है, जूम कर दूं तो इस रीजन को, इस रीजन को मैं आपके लिए और जूम करूंगा। चलिए दिखा। अब आपको देखिए, अब आपको यहां स्पेन दिखेगा। मीन्स यूरोप का कंट्री क्या है, स्पेन है। और ये, ये जो रीजन आपका है, इस रीजन का नाम है मोरक्को। क्या नाम मैंने बताया? मोरक्को। ये मोरक्को किसका आ जाएगा? आप आराम से कह सकते हैं अभी कि हम लोग चूंकि ये आपका अफ्रीका कंटिनेंट है तो ये अफ्रीका का आएगा और ये स्पेन किसका आ जाएगा? ये आ जाएगा यूरोप का।
तो क्या आप ये कह सकते हैं ये स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर ये स्पेन और मोरक्को को अलग कर रही है, ये स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, समझ गए? पहला चीज हुआ। अब आपको एक चीज और दिखने को मिलेगा, एक यहाँ देखिए जिब्राल्टर लिखा हुआ है, एक आपको सियोटा लिखा हुआ दिख रहा होगा, और यहाँ देखिए बगल में क्या लिखा हुआ है ब्रैकेट में, यूनाइटेड किंगडम एंड ये स्पेन। मीन्स ये जिब्राल्टर यूनाइटेड किंगडम का टेरिटरी है और ये सियोटा स्पेन का टेरिटरी है। तो सबसे पहले आप ये भी कह सकते हैं कि ये जिब्राल्टर एंड सियोटा को अलग कर रही है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर। और आप ये भी कह सकते हैं, टेक्निकली तो आप ये भी कह सकते हैं ना कि इधर यूके और नीचे स्पेन, इसको अलग कर रही है। तो आप कंक्लूजन देख लीजिए, मैं आपको कंक्लूजन बता रहा हूं। आप यहां देखिए स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर क्या कर रहा है, इस अटलांटिक ओशियन और मेडिटेरेनियन सी को कनेक्ट कर रहा है, हमने पढ़ लिया। और किसको किसको सेपरेट कर रहा है, Africa Europe, Morocco Spain, Gibraltar Ceuta and UK Spain. आप समझ गए इतना? चलिए अब हम लोग इस पॉइंट पे आ रहे हैं। किस पॉइंट पे आ रहे हैं मैं दिखा रहा हूं। अब हम लोग इस पोजीशन पे देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हमने अभी ये देख लिया, अब हम लोग ये रीजन देखने वाले हैं। ये जो मैं ब्लैक कर रहा हूं ये रीजन अब हम लोग देखेंगे। तो मैं आप लोगों के लिए अब ये रीजन जूम कर रहा हूं, ठीक है। आप लोग रेडी रहिए, मैं वो रीजन जूम करने वाला हूं। एक चीज आप लोग उससे पहले देख सकते हैं अगर आपको देखना है तो, ये स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर है, ये आपको जिब्राल्टर दिखा, सियोटा दिखा, स्पेन दिखा, ये आपको मोरक्को दिख जाएगा ये रीजन, ठीक है। अब मैं आप लोगों के लिए ये इस रीजन को जूम कर रहा हूं, चलिए दिखा। अब आपको एक एंट्री दिख रही होगी, नाम है रेड सी। क्या नाम बताया मैंने? रेड सी, ठीक है। अब आप देखिए रेड सी क्या कर रहा है। एक तो आप ये देखिए, ये जो आपका रीजन है, ये रीजन किसका है? यहाँ पे लिखा हुआ है अफ्रीका का रीजन है, और इस साइड आपका एशिया का रीजन दिख रहा है। मीन्स ये रेड सी इस अफ्रीका, इस अफ्रीका एंड एशिया को अलग कर रही है। आप समझ गए? सेकंड देखिए, सेकंड मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। एक आपको यहां पे दिखेगा सिनाई पेनिनसुला, दिखा? मैं इसको और जूम कर रहा हूं। अब मैं ये आपका इजिप्ट का पोर्शन है, हम लोग पढ़ने वाले हैं अभी, ये इजिप्ट है, ठीक है। तो मैं आप, आपके लिए इसको जूम कर रहा हूं, आप यहां देख सकते हैं, ये आपको रेड सी देखने को मिलेगा। और ये, ये रीजन आप देखिए, इस रीजन को आप देखिए, ये आपका गल्फ ऑफ स्वेज है और आपका ये रीजन गल्फ ऑफ अकाबा है, और आपको बीच में सिनाई पेनिनसुला देखने को मिलेगा। पेनिनसुला क्या होता है?
आपने इंडिया पढ़ा होगा, ये मैं इंडिया बना रहा हूँ, ठीक है। अब आप इंडिया को समझिए, एक साइड आपको अरेबियन सी देखने को मिलेगा, आप इस साइड बे ऑफ बंगाल देखने को मिलेगा, ठीक है, और नीचे आपको इंडियन ओशियन, यहाँ पे आपका श्रीलंका है, है ना, यहाँ पे आपका मालदीव का रीजन है, इधर लक्षद्वीप है, इधर आपका अंडमान निकोबार है। तो आप ये कह, कह सकते हैं कि ये जो है एक तरह से पेनिनसुला है। तो मीन्स पेनिनसुला क्या हुआ, जो थ्री साइड से, थ्री साइड से वाटर बॉडी से कनेक्ट हो, उसको हम लोग पेनिनसुला कहते हैं। तो इंडिया पेनिनसुला की बात करें तो वो three water bodies Arabian Sea, Bay of Bengal and Indian Ocean से कनेक्ट है। तो जब मैं आपको सिनाई पेनिनसुला बोलूँ तो आप दिमाग में ये क्वेश्चन आना चाहिए कि ठीक है पेनिनसुला है तो किस किस वाटर बॉडी, बॉडी से ये सराउंडेड है। तो इधर है गल्फ ऑफ स्वेज, इधर आएगा आपका गल्फ ऑफ अकाबा और इस साइड आपका रेड सी, रेड सी। अब आप देखिए ये सिनाई पेनिनसुला क्या कर रहा है, ये आपका इजिप्ट का रीजन है ये पूरा, और इधर जो आपका जॉर्डन दिखने को मिलेगा। हम लोग इसको एशिया में पढ़ेंगे, लेकिन ये मीन्स एक तरह से कह सकते हैं कि ये आपका सिनाई पेनिनसुला इस इजिप्ट और इस जॉर्डन मीन्स इस एशिया और इस इधर आप ले लीजिए तो अफ्रीका को अलग कर रही है। समझ गए? अब मैं आपके लिए इस रीजन को पूरा जूम कर रहा हूं, ये रीजन पूरा, ठीक है। यहां देखिए ये आपका सिनाई पेनिनसुला हुआ, सिनाई पेनिनसुला, ये आपका गल्फ ऑफ स्वेज, ये आपका गल्फ ऑफ अकाबा और ये आपका रेड सी। समझ गए? अब आप एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज देखिए, आपको मैं ये रीजन देखिए, आपको ये इस रीजन को यहाँ पे एक आपको कंट्री दिख रहा है, नाम है जिबोती। क्या नाम है? जिबोती। और इस साइड एशिया का आपको दिखेगा यमन, एशिया का यमन। क्या मैंने बताया? जिबोती एंड यमन। और यहाँ पे आपको एक स्ट्रेट देखने को मिलेगा इस रीजन पे, नाम है बाबल मांडेव। क्या बताया? बाबल मांडेव। तो अब फिर से क्वेश्चन आपके लिए कि स्ट्रेट ऑफ बाबल मांडेव किसको किसको अलग कर रही है, किसको किसको कनेक्ट कर रही है। तो पहला है कि आपको एशिया एंड अफ्रीका को अलग कर रही है। सेकेंड, कंट्री वाइज देखें तो जिबोती और यमन को अलग कर रही है, और जोड़ किसको रही है? प्लस कर रही है इस Red Sea and Gulf of Aden को। यहाँ देखिए गल्फ ऑफ एडन दिखेगा। तो हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चन तैयार हो चुके हैं। मैं अब आप लोगों के लिए इस रीजन को जूम कर रहा हूँ, ये रीजन को, ठीक है, जूम कर रहा हूँ, लीजिए तैयार है आपके लिए। आपको क्या दिखा? ये देखिए यमन दिख रहा है, इधर आपको जिबोती दिख रहा है और ये रीजन है, है ना। आपको देखिए ये रीजन की बात कर रहा हूँ, इसको मैं आपके लिए और जूम कर रहा हूँ। आप यहाँ देखिए, अब आपको आसानी से दिख रहा होगा, ये बाबल मांडेव, ये यमन, ये जिबोती, ये गल्फ ऑफ एडन, ये रेड सी, ये बाबल मांडेव। समझ में आया कुछ कि नहीं आया? ये गल्फ ऑफ एडन किसका पार्ट है? अरेबियन सी का पार्ट है।
चलिए, इतना आप लोग समझ गए होंगे। तो कुछ बहुत सारी चीज़ें हमने देख लिया है, हम इसको एक बार समराइज कर लेते हैं हम लोग। क्या? तो यदि हम इस अफ्रीका को, मैं यहाँ लिख रहा हूँ, अगर हम लोग इस अफ्रीका को देखें तो पहला हमने क्या पढ़ा? स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर पढ़ा, जिब्राल्टर। सेकंड पढ़ा हमने रेड सी। रेड सी आपका, ये आपका एक तरह से आ, कह सकते हैं कि इंडियन ओशियन का पार्ट है, मीन्स इंडियन ओशियन में हम लोग जनरली एशिया में इसको पढ़ते हैं, लेकिन ये अलग कर रही है। थर्ड आप देखिए, थर्ड हमने पढ़ा strait of Bab el Mandeb, Bab el Mandeb, and हमने फोर्थ क्या पढ़ा? Sinai peninsula, Sinai peninsula. इसमें से आपका ये स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर जो, ये किसको किसको अलग कर रही है? Asia, sorry Africa and Europe को अलग कर रही है, और बाकी ये तीनों एशिया के साथ अफ्रीका को अलग कर रही है। आप समझ गए? बाकी सारे कंट्री आपको पता होगा कि किसको किसको अलग कर रही है। मोरक्को को कर रही है, इधर स्पेन को कर रही है, ये रेड सी किसको कर रही है? अगर रेड सी की बात करें तो आपका इधर बहुत सारे कंट्रीज आ जाएंगे। एक तरह से आप ले लीजिए आपका इरिटेरिया आ जाएगा, इजिप्ट आ जाएगा, इस इन सभी चीज़ों को हम लोग देखेंगे अभी। बाबल मांडेव की बात करें अगर हम लोग, तो बाबल मांडेव जिबूती को और यमन को अलग कर रही है। और सिनाई पेनिनसुला हमने देख लिया कि इजिप्ट को किससे अलग कर रही है? जॉर्डन से अलग कर रही है। चलिए ठीक है, अब हम लोग और कुछ चीज़ें देखने वाले हैं। सबसे पहले आप इस फिगर में देखिए, एक फिगर में और ला रहा हूं आपके लिए, थोड़ा सा आप लोग वेट कीजिए। चलिए ठीक है, तो हम लोगों ने क्या क्या पढ़ लिया? इस पॉइंट को पढ़ लिया हम लोगों ने, इस पॉइंट को पढ़ लिया। अब हम लोग एक एक कंट्री को देखने वाले हैं और उनके कैपिटल्स को देखने वाले हैं। और इस क्रम में सबसे पहला आप देखिए, ये क्या है? मोरक्को है। ये बोला मोरक्को, इसका कैपिटल है रबात। कैपिटल क्या है यहाँ पे देखिए, आपको दिख रहा होगा, हम्म, इसमें दिख रहा है रबात, हाँ मोरक्को है कैपिटल। इसका कैपिटल मैं आपको दिखा रहा हूँ, थोड़ा सा आप लोग वेट कीजिए, ठीक है। आपको दिख रहा है रबात, देखा? चलिए, तो पहला एंट्री आप लोगों के लिए, आप लोग याद कीजिए, मोरक्को का कैपिटल मैंने बताया आप लोगों को रबात। अब इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं, जैसे एक आप ये लीजिए, ये तो रबात दिखा आपको, ये एक पोर्ट भी है, ये एक पोर्ट भी है। सेकंड आप लिखिए टेंजियर, एंड थर्ड लिखिए आप लोग कैसाब्लांका। ये तीनों इसके बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं। सेकंड आप लोग आइए, थोड़ा सा मैं एक इमेज निकाल रहा हूं, ठीक है। हम लोगों ने पहला, ये तो आपका इस रीजन को क्या पहचान रहे हैं?
बताइए क्वेश्चन, ये क्या है? साउथ अमेरिका है। अब आपको एंट्री पता है, ठीक है, ये फ्रेंच गुयाना है, ये आपका सूरीनाम है, ये गुयाना है, ये आपका वेनेजुएला है, ये कोलंबिया है, ये क्या है? इक्वेडोर है, ये पेरू है, ये चिली है, ये अर्जेंटीना है, ये दो लैंडलॉक कंट्री बोलिविया और पराग्वे, उरुग्वे, ब्राजील। कंप्लीट। चलिए अब मैं आप लोगों के लिए एक इमेज निकाल रहा हूं। सबसे पहले आप लोग देखिए, यहां पे आइए, ये क्या दिखा आपको? मोरक्को। यहां पे देखिए, इस मोरक्को का कैपिटल है रबात, मैंने आपको बता दिया है। सेकंड आप आइए अल्जीरिया, क्या मैंने बताया? अल्जीरिया। और मैंने अभी आपको बताया था कुछ देर पहले कि ये एरिया वाइज लार्जेस्ट कंट्री है इस अफ्रीका का। तो हम लोग इस अल्जीरिया को अब देखेंगे। तो ये आपको अल्जीरिया दिखा, कैपिटल आप देखिए अल्जायरस, ठीक है। थर्ड आप लोग आइए ट्यूनिसिया पे, क्या मैंने बताया? ट्यूनिसिया पे, ये आपका ट्यूनिसिया हो गया, ठीक है। हम लोग ट्यूनिसिया को पढ़ रहे हैं और इस ट्यूनिसिया का कैपिटल है ट्यूनिस। तो हम लोगों ने तीन पढ़ लिया, मोरक्को का रबात पढ़ा, अल्जीरिया का अल्जायरस पढ़ा, ट्यूनिसिया का ट्यूनिस पढ़ा। फोर्थ, अब हम लोग यहां से लीबिया पे आने वाले, कहां पे आने वाले? लीबिया पे। और इस लीबिया को आप लोग देखिए, लीबिया कैपिटल आपको त्रिपोली देखने को मिलेगा। क्या मैंने बता बोल रहा? त्रिपोली। एक रबात, दूसरा अल्जायरस, ट्यूनिसिया का ट्यूनिस, लीबिया का त्रिपोली। इस त्रिपोली के अगर आप थोड़ा नीचे आइए तो एक प्लेस मिलेगा, नाम है अल अजीजिया। अल अजीजिया ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस है। क्यों है? क्योंकि ये वर्ल्ड का, मैं वर्ल्ड की बात कर रहा हूं, ये वर्ल्ड का सबसे हॉटेस्ट प्लेस है अल अजीजिया, इसलिए इंपॉर्टेंट है। अब आप लोग यहाँ पे आपको गल्फ ऑफ सिर्टे दिख रहा है, गल्फ ऑफ सिडरे इसको भी कहते हैं, सिडरे, गल्फ ऑफ सिडरे या सिरते, आप जो भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये गल्फ ऑफ सिरटे आपको इस लीबिया के पास आपको देखने को मिलेगा। अब हम लोग लीबिया से और थोड़ा आगे आएंगे तो आपको दिखेगा इजिप्ट। ये रीजन है इजिप्ट का। मैं आपको ये रीजन को अब जूम कर रहा हूं आपके लिए। ये आपको इजिप्ट दिखा, ठीक है, दिख रहा है। और आपको देखिए ये इजिप्ट, अभी तक आप एक चीज एनालाइज कीजिए, ठीक है, मैं आपको एनालाइज करवा रहा हूं, आप लोग इस चीज को समझने की कोशिश कीजिए जो मैं आपको समझा रहा हूं। हमने जो है एक ये रीजन पढ़ लिया, number one, number two, number three, number four and number five, ये हम पढ़ रहे हैं। तो ये आपका क्या है? मेडिटेरेनियन सी है। मीन्स ये जो हमने पांचों पढ़ा, एक तो क्या पढ़ा यहां पे देखिए, मोरक्को पढ़ा, अल्जीरिया पढ़ा, ट्यूनिसिया पढ़ा, लीबिया पढ़ा और इधर इजिप्ट पढ़ा। ये पांचों ये मेडिटेरेनियन सी के साथ बाउंड्री टच कर रही है।
ठीक है, अब हम लोग इजिप्ट पे आए हैं और इजिप्ट देखिए ये पहला ऐसा कंट्री है इस अफ्रीका कंटिनेंट का जो फर्स्ट वन इस साइड मेडिटेरेनियन सी के साथ बाउंड्री टच कर रही है एंड सेकेंड वन आपका रेड सी के साथ बाउंड्री टच कर रही है। ठीक है, समझ गए? चलिए, उम्मीद है कि आप लोग मतलब धीरे धीरे आपको क्लियरिटी की तरफ आप लोग आ रहे होंगे। तो हम लोग यहाँ पे थे और इस इजिप्ट का कैपिटल आप लोग पढ़ लीजिए, एक सेकेंड मैं इजिप्ट निकाल रहा हूँ। हाँ, इस इजिप्ट का कैपिटल है कायरो, पहला चीज। हम लोगों ने इसके इस सिनाई पेनिनसुला को हम लोगों ने देखा अभी, और एक साइड हमने गल्फ ऑफ अकाबा देखा, एक साइड गल्फ ऑफ स्वेज देखा, एक साइड रेड सी देखा। इसके साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट चीज है, आप लोग ये याद रख लीजिए। देखिए क्या किया गया है ना, अगर आप इधर से देखिएगा आपको इस रेड सी के उधर आपको इंडियन ओशियन देखने को मिलेगा, ये आपका इंडियन ओशियन का पार्ट है। ठीक है, अब क्या करना है आप सोच समझिए कि यदि आपको इस इंडियन ओशियन से यदि आपको यूरोप जाना है तो आप क्या कीजिएगा, इस डायरेक्शन से होते हुए आप या तो घूम के जाइए पूरा, या सेकेंड वन कि आप गल्फ ऑफ एडन पे आइए। अब गल्फ ऑफ एडन से इस स्ट्रेट ऑफ बाब अल मंदेब के थ्रू आप लोग रेड सी में पहुंच जाइए और इसके साथ ही साथ आप धीरे धीरे आइए, लेकिन आपको इस रीजन पे, इस रीजन पे आपको लैंड मास देखने को मिलेगा। तो इन लोगों ने क्या किया है, एक कैनाल बनाया है यहाँ पे, इस रीजन पे एक कैनाल बना दिया है। ठीक है, कैनाल क्या होता है, this one is made made means मनुष्यों के द्वारा बनाया होता है और इसको नेविगेशन के इजी पर्पस के लिए बनाया जाता है कैनाल को। तो इस कैनाल का नाम है Suez canal. Suez canal gulf of Suez पे है, इसीलिए इसका नाम स्वेज कैनाल रखा गया। और इस स्वेज कैनाल पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा पोर्ट सईद। क्या मैंने बताया? पोर्ट सईद। इतना समझ गए होंगे। तो आप समझिए, गल्फ ऑफ स्वेज में आपको क्या मिला, स्वेज कैनाल इजिप्ट का है, पोर्ट है पोर्ट सईद। अगर आप इस स्वेज कैनाल की बात करें तो इसका, इसको बनाया गया 17 नवंबर 1869 को, 1869 को। ठीक है, लेंथ की बात करें तो 193.3 आपका किलोमीटर है, समझ गए। इसके अलावा इस इजिप्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट आपको देखने को मिलेगा, नाम है पोर्ट अलेक्जेंड्रिया, इस रीजन पे आपको देखने को मिलेगा। अब क्या होता है कि देखिए ये आपका नाइल रिवर आ रही है, नाइल रिवर नाम आपने सुना होगा, बाकी एंट्री हम लोग इसके फिजिकल मैप में हम लोग करने वाले हैं, फिजिकल मैप में हम लोग करने वाले हैं, समझ रहे हैं ना? बोलिए जल्दी। हाँ चलिए ठीक है, तो हम लोगों ने दो पोर्ट पढ़ लिया, एक क्या पढ़ा, पोर्ट सईद पढ़ा, एक हमने अलेक्जेंड्रिया पोर्ट पढ़ा। इन दोनों पोर्ट को हमने पढ़ लिया। पोर्ट सईद पूछा जाए तो स्वेज कैनाल का है, पोर्ट अलेक्जेंड्रिया पूछा जाए तो आपका नाइल रिवर का है, और दोनों आपका इजिप्ट में ही है। हमने सिनाई पेनिनसुला पढ़ लिया, बाकी सब चीज़ आपको पता है। चलिए अब हम लोग आगे आ रहे हैं। अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, आप समझिए, एक एंट्री निकाल रहा हूँ। ये तो आपको कायरो दिखा, आ, ये सिनाई पेनिनसुला दिखा, ये गल्फ ऑफ स्वेज दिखा, ये गल्फ ऑफ अकाबा दिखा, ये आपके लिए रेड सी दिखा, नीचे आपको बाब अल मांडेब दिखेगा, दिखेगा नीचे। और, और क्या एंट्री इसमें बचा, एक आपको अलेक्जेंड्रिया पोर्ट दिख गया, ऊपर आपको मेडिटेरेनियन सी दिखने को मिल गया। इतना समझ गए? तो एक बार हम लोग रिवाइज कर लेते हैं कि हमने क्या क्या पढ़ा है। ये रीजन को बताइए, ये पूरा रीजन क्या था? इजिप्ट था। इसका कैपिटल आप लोग बताइए, जल्दी जल्दी कमेंट बॉक्स में लिखिए, इस इजिप्ट का कैपिटल कायरो, ठीक है। इस रीजन को आप बताइए अब मेरे लिए, ये रीजन का क्या नाम है? Red, comment comment, Sinai peninsula, ठीक है। इस सिनाई पेनिनसुला के एक साइड आपको क्या मिलेगा, कौन वाटर बॉडी मिलेगा? इस साइड गल्फ ऑफ अकाबा, और इस साइड क्या मिलेगा? कमेंट कीजिए, गल्फ ऑफ स्वेज। अब आप इस स्वेज पे एक कैनाल बनाया गया है, उस कैनाल का आप लोग नाम बताइए, स्वेज कैनाल, ठीक है। अब स्वेज कैनाल का पोर्ट का नाम बताइए जल्दी, हम्म, पोर्ट सईद। अब आप लोग एक पोर्ट आप लोगों ने यहां पे पढ़ा नाइल रिवर का, उसका नाम बताइए, अलेक्जेंड्रिया पोर्ट, ठीक है। अब आप लोग इसका नाम बताइए, ये कंट्री का नाम, इसका कैपिटल लीबिया है, ठीक है। कैपिटल बताइए, त्रिपोली है। इसका बताइए आप लोग, ट्यूनिसिया, कैपिटल ट्यूनिस। इसको बताइए, सबसे लार्जेस्ट है इस पूरा अफ्रीका का ये नाम, अल्जीरिया, कैपिटल अल्जायरस। इसका बताइए, मोरक्को, कैपिटल, कैपिटल लिखिए, कैपिटल कमेंट बॉक्स में, रबात, ठीक है। यहाँ पे एक हम हम लोगों ने स्ट्रेट पढ़ा इस जगह पे, जो कि अफ्रीका और यूरोप को अलग कर रही है, नाम बताइए इस स्टेट का नाम, स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, ठीक है। ऊपर बताइए, एक कंट्री आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे यूरोप का, ये आपका मोरक्को हुआ, किसको अलग कर रही है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर? इस कंट्री का नाम बताइए, यूरोप नहीं कंट्री, स्पेन। चलिए ठीक है, अब आप लोग इस रीजन पे आइए। मैं अब आप लोगों को इस रीजन की बात कर रहा हूं, ठीक है। इसका नाम है सूडान, सूडान। अब हम लोग इस भीड़ को पढ़ने वाले हैं कुछ देर में, ठीक है। और इसमें पहला है सूडान। चलिए तो मैं आप लोगों के लिए अब इस रीजन को जूम कर रहा हूं, ठीक है। सूडान को कैपिटल खार्तूम। अब देखिए ये सूडान किसके साथ बाउंड्री टच कर रही है? पहला रेड सी के साथ कर रही है, ये तो आप आराम से एनालाइज कर पा रहे हो, ठीक है। अब देखिए इधर आपको क्या दिखेगा, इरिटेरिया दिखा, ठीक है दिखा। तो मैं जूम कर रहा हूं इरिटेरिया को, मैं आपके लिए जूम कर रहा हूं। कैपिटल देखिए अस्मारा, क्या मैंने बताया अस्मारा। एक एक बार लिखिए कमेंट बॉक्स में सब लिखिए। चलिए सूडान का कैपिटल लिखिए, सूडान का खार्तूम। इसका लिखिए इरिटेरिया का अस्मारा, तीन बार लिखिए अस्मारा अस्मारा अस्मारा। किसके साथ? रेड सी के साथ बाउंड्री टच कर रही है। एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है इसमें, नाम है मसावा पोर्ट। क्या मैंने बताया? मसावा पोर्ट इसका। अगर पूछा जाए मसावा पोर्ट किसका है तो किसका हो जाएगा? इरिटेरिया का, ठीक है। अब मैं आप लोगों के लिए ये रीजन को अब मैं आप लोगों के लिए जूम कर रहा हूं, दिख रहा? कर दूं जूम? बोलिए यस। यहां पे देखिए आपको दहलक आर्किपेलागो देखने को मिलेगा। आर्किपेलागो मैंने आपको बताया है क्या आइलैंड्स के ग्रुप है, तो देखिए बहुत सारे आपको आइलैंड्स दिख रहे हैं यहाँ पे। ये दहलक आर्किपेलागो एक तरह से इरिटेरिया का, इरिटेरिया के पास आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। रेड सी में है। यदि पूछ दिया जाए कि दहलक आर्किपेलागो कहाँ है तो आप आराम से बता सकते हैं रेड सी में है। मैं और जूम कर रहा हूँ आपको इसके लिए, इस रीजन को पूरे। क्या दिखा? दहलक आर्किपेलागो देखा। ये मसावा पोर्ट, ये कैपिटल अस्मारा, या गल्फ ऑफ जुला देखने को मिलेगा, और ये दहलक आर्किपेलागो। समझ गए? अब आप लोग यहाँ पे देखिए, ये मैंने इरिटेरिया बताया। अब इस इरिटेरिया के बाद एक छोटा सा आपको कंट्री देखने को मिलता है, नाम है जिबोती। क्या बताया मैंने? जिबोती। मैं दिखा रहा हूं आपको इस फिगर में, आप देखिए, ठीक है। ये आपको इरिटेरिया देखने को मिला, ये इरिटेरिया है आपका, दिख रहा है। और ये छोटा सा देखिए, छोटू जो ग्रीन है, ये है जिबोती, समझे? ठीक है। और मैंने यहां पे आपको एक स्टेट बताया था, जब मैं आपको बता रहा था स्टेट ऑफ बाबल मांडेव, तो मैंने क्या बताया था कि स्टेट ऑफ बाबल मांडेव जिबोती और इस यमन को अलग कर रही है, बताया था ना, और इस रेड सी और इस गल्फ ऑफ एडन को कनेक्ट कर रही है। तो अब हम लोग इस किसको पढ़ने वाले, इस जिबोती को पढ़ने वाले, ठीक है। तो मैं अब इसको जूम कर रहा हूं, इस जिबोती के रीजन को मैं आप लोगों के लिए अब जूम करने वाला हूं। जिबोती कैपिटल आप देख सकते हैं क्या है, जिबोती। कोई दिक्कत यहां पे बोलिए? नहीं है। चलिए अब देखिए इस जिबोती के आप इधर आइए तो आपको क्या दिखेगा, सोमालिया, सोमालिया, ठीक है। मैं इसको जूम कर, कर रहा हूं अब इस, इस रीजन को, किस रीजन को, इस सोमालिया के रीजन को आप लोगों के लिए। चलिए अब आप देखिए इस सोमालिया का कैपिटल सबसे पहले देख लीजिए आप लोग, मोगादिशु। क्या बताया? मोगादिशु। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है यहाँ पे, नाम है बेरबरा पोर्ट, ठीक है। मोगादिशु भी एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है, इसका कैपिटल भी है। चलिए अब बताइए, मैं कुछ क्वेश्चन पूछ रहा हूं। नंबर वन क्या है ये, लिखिए, सूडान है। कैपिटल बताइए आप लोग, खार्तूम, ठीक है। सेकंड बताइए आप लोग इसको, कैपिटल भी, कैपिटल भी, इरिटेरिया कैपिटल अस्मारा। थर्ड बताइए आप लोग इस जिबोती को, कैपिटल जिबोती ही है। फोर्थ बताइए ये रीजन, कैपिटल इसका बताइए सब सोमालिया का, एक सेकंड, हाँ बताइए कैपिटल इसका, मोगादिशु, ठीक है। यहाँ पे एक पोर्ट पड़ा हमने, नाम क्या है, बेरबेरा पोर्ट। ये क्या है, Morocco, Algeria, Tunis, Libya, Egypt. Capital इसका कायरो, इसका त्रिपोली, ट्यूनिस, अल्जायरस, रबात। इतना क्लियर है आप लोगों के लिए? चलिए ठीक है, अब आप लोग इस रीजन को देखिए, और आपके पास पेश है अभी तक का पहला land lock country. Landlock country ये क्या होता है? लैंडलॉक कंट्री साउथ अमेरिका के दो लैंडलॉक कंट्री हमने पढ़ा था, याद है आपको? Bolivia and Paraguay. Landlock means ये चारों तरफ से लैंड से घिरा हुआ है, इससे हम डायरेक्ट ओशियन में नहीं जा सकते, ठीक है। तो मैं आप लोगों के लिए अब इस रीजन को, पूरा इथोपिया को मैं जूम करने वाला हूं। कैपिटल देखिए अडिस अबाबा। क्या बताया मैंने? अडिस अबाबा एक लैंडलॉक कंट्री है। अब आप लोग को क्या करना है देखिए, ये मैंने अडिस अबाबा मीन्स इथोपिया बना दिया। क्या बनाया? इथोपिया। अब आप लोग देखिए ऊपर में देखिए, ये इथोपिया किससे बाउंड्री टच कर रही है? इरिटेरिया से, सूडान से, जिबूती से और सोमालिया से। इतना तो हमने पढ़ा है। क्या क्या पढ़ा हमने? एक तो Sudan, second Eritrea, third Djibouti, fourth Somalia. अब पांचवा आपको देखिए केनिया दिखेगा आपको। क्या दिखेगा? केनिया, ठीक है, ठीक है। यहां देखिए अब साउथ सूडान देखा, साउथ सूडान। चलिए, तो कितना हुआ? One two three four five six. आपका ये दिमाग में पूरा बैठ जाना चाहिए कि Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Somalia, Kenya, South Sudan, Sudan. तो अब हम लोग इस केनिया को पढ़ेंगे पहले, फिर साउथ सूडान को पढ़ने वाले, ठीक है। चलिए एक एक करके हम लोग आ रहे हैं। पहले केनिया, कैपिटल आप लोग देखिए नैरोबी, दिख रहा है? मैं जूम कर रहा हूं उसको, और ये आपको नैरोबी दिखा। एक इंपॉर्टेंट पोर्ट आप इसमें पढ़ लीजिए, मोम्बासा पोर्ट। क्या मैंने बताया? मोम्बासा पोर्ट। चलिए ठीक है, अब यहां पे आपको हम्म ठीक है, मोम्बासा पोर्ट कमेंट कीजिए, कैपिटल आप लोग इसका नैरोबी, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पे आइलैंड दिखने को मिलता है आपको इसके इस रीजन पे, नाम है लामू आइलैंड। देखा ये रीजन को देखिए, लामू आइलैंड, और मैं जूम कर रहा हूं आपके लिए, देखिए लामू आइलैंड दिख रहा है, केन्या, नैरोबी, और यहाँ पे आपको लामू आइलैंड देखने को मिलेगा, ठीक है। और जूम कर दिया मैं आपके लिए, अब आपको और पता चल रहा चल रहा होगा ये पूरा आर्कीपेलागो है, इसमें इंपॉर्टेंट है लामू आइलैंड, आप लोग याद रखिए। सेकेंड वन साउथ सूडान आपके लिए, कैपिटल है जुबा।
ठीक है, अब आप गौर कीजिए, मैं जो गौर करने की कोशिश करा कर रहा हूं, ये मैंने आपको बताया South Sudan second landlocked country अभी तक का सेकेंड लैंडलॉक कंट्री। ठीक है, अब आप बताइए ये किसके साथ बाउंड्री टच कर रही है, आप बता पाइएगा? मैं आपके लिए क्लियर कर दिया। अब बताइए ये साउथ सूडान किसके किसके साथ बाउंड्री टच कर रही है? ये नंबर वन सूडान है, नंबर टू इथोपिया है, नंबर थ्री हमने अभी पढ़ा केनिया, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। तो हमने अभी तक फोर फाइव सिक्स नहीं पढ़ा है, तो ये फोर है, मैं बता रहा हूं आपको। ये रीजन, ये रीजन नाम है युगांडा, युगांडा। फाइव डीआरसी, क्या मैंने बताया? डीआरसी, और ये आप CAR, DRC means sorry ये सिक्स डीएआर, एक सेकेंड, ठीक है, DRC Democratic Republic of Congo. चलिए एक एक करके मैं सबको आपको दिखा रहा हूं, ठीक है। उससे पहले आप एक चीज देख लीजिए, क्या इस रीजन से आपको मैं दिखा रहा हूं, एक दो तीन चार, ये रीजन देख रहे हैं आप, क्या कंट्री पहचान पा रहे हैं? ये आपका इरिटेरिया है, ये आपका जिबोती है, ये आपका सोमालिया है, ये आपका इथोपिया है। इन चारों रीजन को मिलके एक हॉर्न टाइप का दिख रहा है, इसी को हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहते हैं, हॉर्न ऑफ अफ्रीका, समझ गए? Somalia, Eritrea, Djibouti and Ethiopia. याद करने का आप लोग इस तरह से याद कर सकते हैं, SID, S for Somalia, Eritrea, Ethiopia, Djibouti, ठीक है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका कंट्रीज या हॉर्न कंट्रीज आपको कोई पूछा जाए तो आप इस तरह से बता सकते हैं। क्या आपको सभी चीज़ आप पता है? सूडान का capital Khartoum, Juba, Asmara, Djibouti, Mogadishu, Addis Ababa, Massawa, Berbera, नाम सब फैमिलियर लग रहा है? Casablanca, Tangier, Marrakesh, Algiers, Rabat, Tunis, Tripoli, Cairo, Al Azizi, Benghazi port, Sinai Peninsula, Gulf of Suez, Gulf of Aqaba, यहाँ अकाबा लिखिए, Aqaba, Red Sea, Alexandria port, Port Said, Suez Canal. चलिए इतना आपको क्लियर हो गया होगा, पूरा क्रिस्टल क्लियर। यस लिख कीजिए, यस टाइप।
चलिए ठीक है, तो हम लोगों ने इस साउथ सूडान तक देख लिया। अब हम लोग इसके नीचे एक आपको देखिए C R, Central African Republic, Democratic Republic of Congo, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, इन सभी को हम लोग देखने वाले हैं एक एक करके, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले आप यहाँ पे आइए और आप लोग इन तीनों को आप लोग याद कीजिए, बुरुंडी, रवांडा, युगांडा। कैपिटल आप लोग याद कीजिए, बुरुंडी का कैपिटल किसका बात बोल रहा हूं मैं, बुरुंडी का लिखिए आप लोग कैपिटल गीतेगा, गीतेगा, ठीक है। रवांडा का कैपिटल आप लोग लिखिए किगाली, एंड युगांडा का कैपिटल लिखिए Kampala. Kampala, Gitega, Kigali, Kampala, Baranda, Rwanda, Uganda, B R U, Burundi, Rwanda, Uganda, Kampala, Kigali, Gitega, ठीक है। उसके बाद अब नीचे आइए तंजानिया, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस है, कैपिटल है दोदोमा, माउंट किलिमंजारो आपको देखने को मिलेगा। फिजिकल एंट्री में हम लोग इसको पढ़ने वाले हैं। अभी के लिए आपको मैं इस तंजानिया को मैं आपके लिए जूम कर रहा हूं, आपको दिखा तंजानिया, ठीक है। कैपिटल देखिए आप लोग तंजानिया का कैपिटल है दोदोमा। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस आपको यहां देखने को मिलेगा, ठीक है, नाम है दार एस सलाम। ये दार एस सलाम इस तंजानिया का प्री कैपिटल हुआ करता था, ठीक है, अब चेंज कर दिया गया, दोदोमा कर दिया गया। ध्यान देने वाली बात यह है कि इस रीजन पे आपको दो इंपॉर्टेंट आइलैंड्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। First one is Pemba and second one is Zanzibar. Pemba island and Zanzibar island very important islands क्यों है मैं बता रहा हूं। इन आइलैंड्स को क्लोव आइलैंड्स भी कहा जाता है। क्लोव मीन्स अगर विश्व की बात करें, वर्ल्ड की बात करें, तो जितना भी क्लोव का प्रोडक्शन होता है उसका 90% से भी ज़्यादा प्रोडक्शन, आप कह सकते हैं अप्रोक्सीमेटली 92 टू 95% प्रोडक्शन इन्हीं दो आइलैंड्स में किया जाता है। इसलिए दोनों आइलैंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। पेम्बा आइलैंड्स समझ गए, कैपिटल दोदोमा, पंप और पेम्बा पढ़ लिया, जंजीबार पढ़ लिया, ठीक है, दार एस सलाम भी आपने पढ़ लिया है, बुरुंडी, रवांडा, युगांडा हो गया है। अब हम लोग इसके नीचे के रीजन्स को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए, ये आपको पेम्बा आइलैंड देखने को मिला, ये आपको जंजीबार आइलैंड देखने को मिला, मिल रहा है ना। ये आपका तंजानिया का रीजन है, हम्म ठीक है। अब हम लोग इसके नीचे आ रहे हैं। एक तो आपको ये कंट्री देखिए, यहाँ पे ये जो दिख रहा है इसका नाम है मालावी, मालावी, कैपिटल है लिलोंगवे, लिलोंगवे। देखिए कुछ लॉन्ग सा नहीं दिख रहा है, लंबा, तो लिलोंगवे याद हो जाएगा। मोजाम्बिक का कैपिटल मपातू है यहाँ पे, जाम्बिया का कैपिटल लुसाका, यहाँ पे आपको जिम्बाब्वे देखने को मिलेगा, कैपिटल है हरारे, हरारे, ठीक है। इस रीजन पे आपको एक चैनल देखने को मिलेगा, ये रीजन पे, ठीक है। हम लोग एक एक करके सब पढ़ रहे हैं। चलिए देखिए आपको मालावी दिख रहा होगा, सारे रीजन दिख रहे हैं। चलिए यहां देखिए मालावी, मैं और जूम कर रहा हूं आपको, और जूम कर दिया, ठीक है। ये क्या बताया मैंने, ये बताया मालावी, कैपिटल बताइए लिलोंगवे। ये बताया मैंने मोजाम्बिक, कैपिटल मोगादिशु। इसको देखिए, इसको कैपि, इसका नाम बताइए जाम्बिया, और इसका नाम बताइए जिम्बाब्वे। ठीक के मत बैठिए, उठ जाइए, उठ जाइए आप लोग, उठ के पढ़िए, उठ के किताब निकालिए, कॉपी कॉपी सामने रखिए, कॉपी और पढ़िए, ठीक है। सोने से काम नहीं चलेगा। चलिए क्या क्या मैंने बताया फिर से बताइए आप लोग, कमेंट बॉक्स में लिखिए इसको। ठीक है, इसको, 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 कोई दिक्कत है यहाँ पे चारों में नहीं है। चलिए मालावी, मोजाम्बिक, जिम्बाब्वे, जाम्बिया सब देख लिया हमने। लुसाका देखा इसका, इसका मोगादिशु देखा, जिम्बाब्वे का हरारे देखा, मालावी का लिलोंगवे देख लिया। यहाँ पे आपको मोजाम्बिक चैनल देखने को मिलेगा। इस रीजन को मैं जूम कर रहा हूँ, मोजाम्बिक चैनल, ठीक है। एक साइड मेडागास्कर है, एक साइड मोजाम्बिक है, बीच में मोजाम्बिक टेम्पल, मोजाम्बिक चैनल देखने को मिल रहा है, ठीक है। अभी तक हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा आप देख लीजिए। केन्या का नैरोबी, मोम्बासा, लामू आइलैंड सब पढ़ लिया। Tanzania, Dodoma, Dar es Salaam, Pemba, Zanzibar, Uganda, Kampala, Rwanda, Kigali, Burundi, Gitega.
अब हम लोग इस साउथ अफ्रीका पे आने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है, आपने बहुत बार नाम सुना होगा साउथ अफ्रीका। कैपिटल आप लोग देखिए, तीन इसके कैपिटल है। First one Pretoria, second one Bloemfontein and third one Cape Town. क्या क्या बताया? Pretoria, Bloemfontein and Cape Town, ये आपके लिए है। प्रिटोरिया कैपिटल एग्जीक्यूटिव कैपिटल है इसका, ब्लोमफोंटेन इसका जुडिशियल कैपिटल है, केप टाउन इसका लेजिस्लेटिव कैपिटल है। पोर्ट्स की बात करें इंपॉर्टेंट तो तीन important port, Durban, East London, Port Elizabeth. क्या कहा आपको दिखेगा? डरबन दिखा, पोर्ट एलिजाबेथ दिखेगा, सेंट जॉन्स दिखेगा, केप ऑफ होप दिखेगा, गुड होप। ये देखिए केप अगुलास, मैंने आपको बताया था वीडियो के लेक्चर के स्टार्टिंग में। केप अगुलास क्या बताया था? सबसे साउथेस्ट पोर्शन है, है ना इस पूरा अफ्रीका का। तो आपको दिख गया केप अगुलास, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट इसके सिटीज है, एक तो प्रिटोरिया है, जोहान्सबर्ग है, किम्बरले है। तीनों का लोकेशन सबसे पहले हम लोग देखते हैं। यहाँ पे देखिए, एक तो प्रिटोरिया इसको कैपिटल है, जोहान्सबर्ग एंड किम्बरले, तीनों क्यों फेमस है आप समझने की कोशिश कीजिए। प्रिटोरिया इसके डायमंड माइनिंग के लिए फेमस है, जोहान्सबर्ग गोल्ड माइनिंग के लिए, and Kimberley best quality of diamond यहाँ मिला, मतलब मिलता है, समझ रहे हैं? मीन्स आप पीके, प्रिटोरिया, किम्बरले, ये दोनों किसके लिए? प्रिटोरिया, किम्बरले, ये दोनों डायमंड के लिए है और जोहान्सबर्ग गोल्ड के लिए। याद रहेगा, पीके डायमंड के लिए है, जोहान्सबर्ग गोल्ड के लिए है। चलिए, तो आप <clears throat> हम्म, आपको ऐसे भी दिख रहा होगा, South Africa executive, judicial, legislative सारे कैपिटल्स, यहाँ डरबन कर दीजिए, बाकी आपको सारा पता है। अब हम लोग आगे आ रहे हैं, इस हमने साउथ अफ्रीका को देख लिया। अब देखिए साउथ अफ्रीका में दो छोटे से आपको इनक्लेव कंट्रीज देखने को मिलेंगे। एक इनक्लेव ये कंट्री है, enclave country means enclave means ये कंट्री के अंदर है, ठीक है। तो पहला आप देखिए लिसोथो दिखेगा, दूसरा आपको दिखेगा ये स्वाजीलैंड पहले था नाम, नाम चेंज कर, कर दिया गया इस्वातिनी, ठीक है। चलिए तो मैं आपके लिए एक सेकेंड, हाँ ये इस्वातिनी के कैपिटल देख लीजिए मबाबने, और लिसोथो का कैपिटल ले लीजिए मसेरू। याद हो गया। अब हम लोग इस साउथ अफ्रीका से ऊपर आ रहे हैं, ये आपको साउथ अफ्रीका नीचे दिखेगा, उसके ऊपर आपको गैब्रॉन दिखने को मिलेगा, बोत्सवाना है, कैपिटल गैब्रॉन है, समझ गए। तो एक बार रिवाइज हो जाए, ये मालावी, ये मोजाम्बिक, ये नामीबिया, ये सॉरी जाम, जाम्बिया, जाम्बिया, ये जिम्बाब्वे, ये साउथ अफ्रीका, लिसोथो, इस्वातिनी, ये बोत्सवाना, कैपिटल गैब्रोन। अब आप लोग यहाँ पे आ जाइए इस रीजन पे, ठीक है, यहाँ पे आएंगे Namibia capital Windhoek, Angola capital Luanda. समझ में आ रहा है कुछ आपको दोनों रीजन? यहाँ पे देखिए अंगोला कैपिटल क्या दिखेगा आपको, लुआंडा, ठीक है। चलिए ये समझ गए आप लोग। अब हम लोग इसके ऊपर आ रहे हैं। एक तो आप लोग गौर कर सकते हैं, अगर गौर करना है तो देखिए नामीबिया दिख रहा है, इधर आपको बोत्सवाना दिखेगा, इधर आपको साउथ अफ्रीका दिखेगा, ऊपर आपको अंगोला दिखेगा। तो क्या Botswana and Angola boundary share कर रही है? नहीं कर रही है। क्यों? क्योंकि बीच में आपको नामीबिया दिखेगा, ठीक है। क्या ये आपको बोत्सवाना और जामीबिया, जाम्बिया बाउंड्री शेयर कर रही है? नहीं करेगी, ठीक है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान दीजिएगा कि बोत्सवाना साउथ अफ्रीका तो कर रही है, बोत्सवाना इधर आपका ये रीजन क्या है, ये नामीबिया, ठीक है, ये करेगी, लेकिन ये आपका इस रीजन के साथ, अंगोला के साथ और जाम्बिया के साथ नहीं कर रही है, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे आ रहे हैं और जल्दी जल्दी हम लोग अब ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। एक तो आपको यहाँ पे देखिए Democratic Republic of Congo capital Kinshasa है। एक आपको Central African Republic capital Bangui है। कैपिटल के अलावा इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है इन सभी रीजन पे। उसके बाद आपको कोंगो देखने को मिलेगा। आपको देखिए ये किंशासा का रीजन, डीआरसी का रीजन, ऊपर रिपब्लिक ऑफ कोंगो, उसके बाद गेबोन, उसके बाद इक्वेटोरियल गुयाना, ये तीन रीजन आपको देखने को मिलेगा। हाँ, तो रिपब्लिक ऑफ कोंगो कैपिटल आपका ब्राजीविले, गेबोन का कैपिटल लिब्रेविले और इक्वेटर, हाँ इक्वेटोरियल गुयाना कैपिटल आप देखिए मालाबो, ठीक है। तो हम लोगों ने बहुत सारे रीजन को देख लिया है, एक एक करके देख रहे। ये साउथ अफ्रीका देखा, capital Pretoria, Bloemfontein and Cape Town. Botswana capital Gaborone, Namibia capital Windhoek, Angola capital Luanda, Zambia Zambiya जिसको हम पढ़ रहे हैं capital Lusaka, Zimbabwe capital Harare, Malawi capital Lilongwe, Mozambique capital Mogadishu, Tanzania capital Dodoma, Kenya capital Nairobi, Somalia capital Maputo, Ethiopia capital Addis Ababa, Djibouti capital Djibouti, Eritrea capital Asmara, ठीक है। यहाँ बुरुंडी, रवांडा, युगांडा, बुरुंडी का कैपिटल गितेगा, रवांडा कैपिटल Kigali, Uganda capital Kampala, South Sudan capital Juba, Sudan capital Khartoum, Egypt capital Cairo, Libya capital Tripoli, Tunisia capital Tunis, Algeria capital Algiers, Morocco capital Rabat. Complete इतना। अब आगे आ रहे हैं हम लोग, इधर देखिए आप, CAR, Republic of Congo, Gabon, Equatorial Guinea, इतना हमने कर लिया है। अब हम लोग इसके ऊपर आएंगे, Cameroon capital Yaounde, Nigeria capital Abuja, Niger Niamey, इन सभी चीज़ों को हम देखने वाले हैं, समझ रहे? चलिए एक फिगर निकाल रहा हूं मैं। यहां पे देखिए आपको, हमने अल्जीरिया पढ़ा था, सबसे लार्जेस्ट कंट्री, उसके नीचे आपको नाइजर दिखेगा, ठीक है, और उसके नीचे आप देखिए आपको नाइजीरिया मिलेगा। ये मोस्ट पॉपुलस कंट्री है, पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है इस पूरा साउथ अफ्रीका, सॉरी इस अफ्रीका का। आपको इसके बगल में चड़ दिखने को मिलेगा, चड़, और इस अल्जीरिया से आपको एक माली दिखेगा, यहाँ पे आपको बुर्किना फासो दिखेगा, ठीक है। यहाँ तीन कंट्री, घाना, टोगो, बेनिन, समझ रहे, ये सभी देखने को मिलेगा। एक फिगर ला रहा हूं मैं आप लोगों के लिए, ठीक है। ये घाना हुआ, और कोई बड़ा जूम फिगर में देख रहा हूं होगा तो आप लोगों के लिए मैं कोशिश कर रहा हूं लाने के लिए। देखिए घाना, टोगो, बेनिन, ठीक है। ये Burkina Faso, Niger, Chad, Nigeria, Cameroon, इतना देख लिए। कैपिटल आप लोग एक करके देख लीजिए, ठीक है। अब नाइजर देखिए, कैपिटल नियामे है। इस नाइजीरिया को देखिए, किसका बात कर रहा हूं मैं, नाइजीरिया, कैपिटल बताइए आप नाइजीरिया का, अबूजा है, ठीक है। घाना कैपिटल अकारा, ठीक है। यहां पे आप देखिए सेनेगल दिखेगा, कैपिटल डकार है, नहीं दिख रहा होगा, यहां पे देखिए यहाँ सेनेगल दिखेगा, कैपिटल डकार है, बाकी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। लगभग हमने सारी चीज़ें देख लिया है। कैमरून का आप लोग याद रखिएगा, युवांडे है। इस तरह से लगभग हमने सारे पॉलिटिकल एंट्रीज को हम लोगों ने देख लिया है। एक फिगर में और ला रहा हूं, ठीक है। ये घाना बताया मैंने, अकारा, समझ रहे हैं, अकारा, इसको आप याद रखिए, बाकी तो आप लोग समझ गए होंगे। तो आप यहां पे देखिए घाना का अकारा, टोगो का लोम, बेनिन का पोर्टो नोवो, बुर्किना फासो का कियोगा डुगो। ऊपर में आप देख सकते हैं कैमरून का युवांडे, अबुजा, नियामे, छड़ का नजवेना, माली का बताइए बमाको। तो इन सभी को आप लोग प्रैक्टिस कीजिए अच्छा से, ठीक है। ये सारे कंट्रीज़ के नाम मैंने बता दिया है, Tropic of Cancer, equator, Tropic of Capricorn से कौन सी कौन सी कंट्रीज गुजर रही है। एक काम कीजिए आप लोग, ठीक है, आप लोगों के लिए एक टास्क रहा। टास्क ये है कि आपको इस पूरे अफ्रीका के सारे Tropic of Cancer, equator and Capricorn सारे कंट्रीज़ को आपको एनालाइज करना है, बढ़िया से देखना है कि कौन कहाँ से गुजर रही है, और कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से कौन कौन सी कंट्री, मैंने इसे लिख दिया है लेकिन आपको एक बार खुद से रिसर्च करके आपको कमेंट करना है, ठीक है। चलिए, तो थैंक यू। अगले लेक्चर में हम लोग इसके फिजिकल मैपिंग को देखेंगे और बहुत सारे नई एंट्रीज को हम लोग पढ़ने वाले हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।